खेत में नर्वाई जलाने के लिए लगाया, किसान का मकान चपेट में आने से मवेशी भी जले देवास शेहर से इस वक्त की बड़ी खबर, शेहर के बीरा खेडी शेतर में किसान के घर के फास में खेत में आग लगी आग से किसान बाबुलाल का घर भी आग के चपेट में आ गया दो से तीन घंटे की आग से बाबुलाल की घर में रखा सारा समान जल कर खाक हो गया और घर में बन दो बक्रिया भी आग में जल गई और बेस भी आग की चपेट में आ गई माके पर पहुची नगर निकम की दो से तीन दमकलों की गाड़ी ने करीब दो घंटे की मशक्कत की बाद आग पर काबू पाया स्थानी लोगों ने बताया कि खेतों में जल रही नरवाई के चलते इस घर में आग लगी स्थानी लोगों ने भी आसपास की टुबेल से आग को बुझाने का काफी प्रयास किया वही फायर विभाग की टीम भी आग बुझाते हुए नजर आई बाबुलाल की पती ने बताया कि आग लगने से उनके घर में रखे हुए सारे समान जल गए गवरव्यास की खास रिपोर्ट फाग आई है उसकारण आग लगा है कितने फायर विगेट आई और कितने तरह में आपको काउप आया गया है अभी तो आग बुझाने काम चालू है क्योंकि वह सुकले भरे हुए कमरे में पूरा इसकारण आग बुझाने में थोड़ी दिक्कत हो रही है अब नाम तो मुझे मालूं है अभी जानकारी लेदे में आपका नाम अनुर जंदिल फायर डिपार्टमेंट देवास अब दो मावेशी जले हैं वीरा खेडी में दसनंबर चोड़ाय पर आग लगने लगी हैं यह जाज का विशह है जाज कर लें यहां के लोग तो कहरा है कहतना फ़ेट में पराली जलाई है अब जाज का विशह हैं इन्नोंने उस कारण से लगी है या कोई और कारण कितने फारवेट बोचिवें यहां पर दो फायर आज़ी अभी आख पर कभू पाज़ी कितने घंटे जलती जाओं यहादे गंटे 45 मिलीट के लगबग से हम आज भूजा है अपका नाव प्रतिक शर्मा अपका इसके घर में आख लगी है और क्या हुआ पुरा मामला है पीछ क्या यहां पर जानवर भी जलें लगी अच्छा यहां कहां से लगी थी पीछे से तुम्हां से लगी है कितने घंटे लगे आग तो बज़े किया नाम हुआरा यह तो विड़ा कि अ और कि लगे खुति को बज़े कितने घंटे लगी है किटने खुतिर को बज़े कितने घंटे खुती हां लगी है लगार यह बचाल बचाण मत्रा यह जबางने प्रका